Hello everyone, welcome back to our channel PCMB digital Gurukul. तो आज 11.2 सेक्शन पढ़ेंगे बेटा Plant Water Relations। उससे पहले अगर हम पिछली क्लास की बात करें तो यूनिपोर्ट, एंटीपोर्ट, एक्टिव ट्रांसपोर्ट्स वगैरह की हमने बात कर ली थी। जैसे हमने देखा था कि एक्टिव ट्रांसपोर्ट में स्पेसिफिक मेम्ब्रेन प्रोटीन्स होते हैं जो कि इस्तेमाल आते हैं, हमारे काम आते हैं, और डिफरेंट प्रोटीन्स होते हैं जिसमें से कुछ प्रोटीन एक्टिव और कुछ पैसिव ट्रांसपोर्ट का काम करते हैं मेम्ब्रेन के अंदर, प्लाज्मा मेम्ब्रेन के अंदर। पंप्स, वो पंप्स उन्हीं प्रोटीन्स को कहते हैं जो चीज़ों को इधर से उधर क्रॉस कराने में मदद करते हैं और उसके लिए उनको एनर्जी चाहिए होती है। और ऐसे ट्रांसपोर्ट को जो लो कंसंट्रेशन से हाई कंसंट्रेशन पे जाए एनर्जी की रिक्वायरमेंट के साथ, उसे अपहिल ट्रांसपोर्ट कहते हैं। ये बात इंपॉर्टेंट होती है। इस तरीके के प्रोटीन्स इनहिबिटर्स से काफ़ी सेंसिटिव भी होते हैं। और अगर हम इन सभी प्रोसेसेस का कंपैरिजन करें तो सिंपल डिफ्यूजन में ये इंपॉर्टेंट टेबल है हमारे लिए। सिंपल डिफ्यूजन के अंदर अगर हम देखते हैं तो कोई स्पेशल मेम्ब्रेन प्रोटीन नहीं चाहिए, कोई सिलेक्टिविटी नहीं है, कोई सेचुरेशन नहीं है, लेकिन फैसिलिटेटेड में ऊपर के तीनों पॉइंट्स चाहिए आपको। अपहिल ट्रांसपोर्ट और एटीपी एनर्जी नहीं चाहिए, जबकि वो दोनों पॉइंट एक्टिव ट्रांसपोर्ट में चाहिए होते हैं। तो ये तो रिवीजन हो गई हमारी। उसके बाद Plant Water Relations। Water essential होता है जैसे हमारे लिए वैसे ही प्लांट के लिए भी सभी फिजियोलॉजिकल एक्टिविटीज़ करने के लिए। ज़्यादा सब्सटेंस जो है प्लांट के अंदर भी इसी मीडियम में डिज़ोल्व होते हैं। वाटरमेलन में 92% वाटर होता है। हर्बेशियस प्लांट्स में ज़्यादातर में 10 to 15% of their weight जो है वो वाटर ही होता है। वुडी पार्ट्स में थोड़ा कम पानी होगा, सॉफ्ट पार्ट में ज़्यादा होगा, ये तो कॉमन सेंस है। सीड चाहे ड्राई दिखती हो बट उसमें भी पानी होगा, वरना वो ज़िंदा नहीं रह सकती, रेस्पायर नहीं कर सकती। टेरेस्ट्रियल प्लांट्स जो हैं बहुत सारा पानी डेली लेते हैं ज़मीन से, पर ज़्यादातर हिस्सा उसमें से वो evaporation from the leaves, stomata को ओपन करते टाइम एवेपोरेशन के फॉर्म में लूज कर देते हैं, जिसे ट्रांसपिरेशन कहते हैं। ए मैच्योर कॉर्न प्लांट, भुट्टे का जो पौधा है, 3 लीटर ऑफ वाटर एब्जॉर्ब करता है। मस्टर्ड प्लांट जो है वो 5 घंटे में अपने वेट के बराबर वाटर को एब्जॉर्ब करता है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है कि वाटर उनके लिए बहुत ज़्यादा अमाउंट में प्लांट्स को चाहिए होता है, उसकी Plant Water Relationship बहुत इंपॉर्टेंट है। और वाटर एक one of the most important limiting factors है किसी प्लांट की ग्रोथ और प्रोडक्टिविटी में। यहाँ पर चार चीज़ें आएंगी। सबसे पहले हमारे सामने आया है वाटर पोटेंशियल। तो वाटर पोटेंशियल का मतलब होता है कि वाटर मूवमेंट को समझने के लिए हमें ये टर्म समझना है। दो चीज़ें होती हैं, जितना वाटर ज़्यादा होगा उतना उसका वाटर पोटेंशियल ज़्यादा होगा, यानी जितनी वाटर की कंसंट्रेशन ज़्यादा होगी उतना वाटर पोटेंशियल ज़्यादा होगा।
कंसंट्रेशन वाटर की नहीं होगी तो किसकी होगी? वाटर के अलावा जो चीज़ उसमें सॉल्यूबल है उसे सॉल्यूट कहते हैं। तो उसमें जितना सॉल्यूट कंसंट्रेशन ज़्यादा होगा तो वाटर कंसंट्रेशन कम हो जाएगा। सॉल्यूट कंसंट्रेशन के हिसाब से सॉल्यूट पोटेंशियल और ओवरऑल जो फोर्स लग रही है वाटर प्लस सॉल्यूट जो डिजोल्व है उस लिक्विड के, उसे प्रेशर पोटेंशियल कहते हैं। दोनों मिलकर ही वाटर पोटेंशियल डिसाइड करते हैं। वाटर मॉलिक्यूल्स के पास एक काइनेटिक एनर्जी होती है, यानी मूवमेंट की ताकत होती है, जिसके कारण हम कहते भी हैं कि पानी अपना रास्ता स्वयं बना लेता है। In liquid and gaseous forms वो रैंडम मोशन में होते हैं वाटर के मॉलिक्यूल्स। जितनी ज़्यादा वाटर की कंसंट्रेशन होगी उतनी ज़्यादा उसकी काइनेटिक एनर्जी होगी। तो हमें ये समझ में आता है कि pure water will have the greatest water potential. ये बात बिल्कुल सही है कि प्योर वाटर की वाटर पोटेंशियल सबसे ज़्यादा है क्योंकि उस पर वाटर की कंसंट्रेशन सबसे ज़्यादा है। अगर दो सिस्टम जो वाटर के कारण कांटेक्ट में है, कांटेक्ट में होंगे तो रैंडम मूवमेंट होगी फ्रॉम हायर कंसंट्रेशन या higher energy to the lower energy, right. The process of movement जो इस तरीके से होती है down a gradient of free energy, यानी कि हाई से लो से डिफ्यूजन कहते हैं। वाटर पोटेंशियल को साई से डिनोट करा जाता है और उसकी यूनिट होती है पास्कल्स। ये बात थोड़ी सी इंपॉर्टेंट है। प्योर वाटर जो डिस्टिल वाटर है उसका वाटर पोटेंशियल ज़ीरो माना जाता है, तो उससे ज़्यादा वाटर कंसंट्रेशन तो किसी के पास होगी नहीं, तो इसका मतलब बाकी सबकी नेगेटिव में ही काउंट करी जाएगी। यस, क्योंकि जैसे सॉल्यूट डिजॉल्व होगा तो सॉल्यूशन में फ्यू वाटर मॉलिक्यूल्स रह जाएंगे, उसकी कंसंट्रेशन घटेगी, इसलिए बाकी सबका हम नेगेटिव मानते हैं। सॉल्यूट के कारण जितना भी कम हुआ है, अ, उसका पोटेंशियल, उसे सॉल्यूट पोटेंशियल कहते हैं। वाटर कंसंट्रेशन जितनी भी कम हुई है, जितना भी मैग्नीट्यूड में कम हो उसे सॉल्यूट पोटेंशियल कहते हैं, और वो नेगेटिव होती है हमेशा। More the solute molecules the more negative will be the psi S और द वाटर पोटेंशियल। ये सॉल्यूट पोटेंशियल उतना ज़्यादा नेगेटिव इफेक्ट आ रहा होगा आपके वाटर कंसंट्रेशन पर। For a solution atmospheric pressure water potential जो है वो सॉल्यूट पोटेंशियल के बराबर ही होता है, यानी कि साई डब्ल्यू जो है वो साई एस के बराबर माना जाता है अगर हम एटमॉस्फेरिक प्रेशर पर बात करें। अगर प्रेशर एटमॉस्फेरिक प्रेशर से ज़्यादा है टू प्योर वाटर और ए सोल्यूशन, तो फिर वाटर पोटेंशियल बढ़ जाता है, यानी कि वाटर का जो कंसंट्रेशन है वो बढ़ जाता है। It is equivalent to pumping water from one place to another. Can you think of any system in your body where pressure is built up? क्या आप हमारी बॉडी में ऐसा कोई सिस्टम समझ सकते हैं? तो pressure can be build up, जैसे कि सेल वॉल्स जो होती हैं प्लांट सेल्स की, कि अगर ये प्लांट की सेल वॉल है तो इस पर जो फोर्स लग रही है इस डायरेक्शन में उसे टर्जिड कहते हैं, तो प्रेशर बिल्डअप हो सकता है और उसे टर्जिडिटी कहा जाता है अगर हमें ठीक से याद हो तो।
ठीक है, सेक्सी सेक्शन 11.222, तो वो ऑस्मोसिस अभी आएगी भी। प्रेशर, ठीक है, तो ऐसा होने से क्या हो रहा है, वॉल्स पे प्रेशर लग रहा है, तो प्रेशर का पोटेंशियल या वैल्यू बढ़ रही है, तो उसे कहते हैं it increases the pressure potential. Pressure potential जो होती है वो यूजुअली पॉजिटिव होती है, though in plants negative potential और tension the water column plays a major role in transport system. हालांकि प्लांट्स के अंदर एक नेगेटिव प्रेशर पोटेंशियल भी क्रिएट हो सकता है या टेंशन भी क्रिएट हो सकता है, बट जनरली वो पॉजिटिव होती है। कब क्रिएट होता है वो? जब जाइलम से वाटर को ऊपर हमें कॉलम्स की फॉर्म में ट्रांसपोर्ट करना होता है, यानी कि वाटर पोटेंशियल दोनों से इफेक्ट होता है। सॉलिड पोटेंशियल जनरली घटा रहा होता है, प्रेशर पोटेंशियल जनरली उसे बढ़ा रहा होता है, तो इसका मतलब साई डब्ल्यू की वैल्यू जो है दोनों से कंबाइन होकर एक लेवल पर आ जाती है। ठीक है, osmosis, plant cell is surrounded by cell membrane and cell wall. Cell wall freely permeable होती है वाटर के लिए, and substance in solution is not barrier to movement. तो जब सेल वॉल फ्री परमेबल है, यानी कि जो सब्सटेंसेस होंगे आपके सॉल्यूशन में वो मूव करेंगे, उनके बीच में कुछ ऐसा नहीं है कि फ्रीली परमेबल है तो चीज़ें मूव होंगी, वो रुकेंगी नहीं। In plant the cell usually contain a vacuole, जिसके अंदर सैप होता है, यानी कि लिक्विड जैसा कंपोजिशन होता है। प्लांट सेल्स में सेल मेम्ब्रेन और मेम्ब्रेन ऑफ द वैक्यूल जो है वो प्रेजेंट होती है टोनोप्लास्ट, जो कि मॉलिक्यूल की मूवमेंट्स को डिसाइड करती है। ऑस्मोसिस का जनरली मतलब होता है वाटर का डिफ्यूजन सिलेक्टिवली परमेबल मेम्ब्रेन के अक्रॉस या सेल वॉल वगैरह के across. Osmosis occurs in response response to driving force. Net direction दो चीज़ों से डिसाइड होगा, जो हम ऑलरेडी बोल चुके हैं कि कितना कंसंट्रेशन है और कितना प्रेशर है, उनसे डिसाइड होगा। हाई कंसंट्रेशन से लो कंसंट्रेशन की तरफ ही आपको मूव करना है। जैसे कि आपने एक पोटैटो ऑस्मोमीटर शायद अपनी छोटी क्लासेस में बनाया भी होगा कि if the potato tuber is placed in water, the water enters the cavity containing a concentrated solution of sugar due to osmosis. कि आपने देखा होगा कि अगर पोटैटो का ट्यूबर है और उसे पानी में डाल दिया जाए तो पानी इस ट्यूबर के अंदर बहुत आसानी से फिलअप हो जाता है कंसंट्रेशन के कारण, क्योंकि जो पोटैटो ट्यूबर था उसमें सॉल्ट सॉल्यूशन था तो वहाँ वाटर कंसंट्रेशन कम था। तो इस केस में अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए which chamber has lower water potential, तो A chamber has lower water potential. Lower solute potential की बात करोगे तो B has lower solute potential. किस डायरेक्शन में जाओगे तो ए से बी में जाओगे, है ना। तो ये बहुत आसान सा आंसर है, दोबारा कर लेते हैं। Which has lower water potential, तो जिसके पास सॉल्यूट ज़्यादा है उसके पास वाटर कम है, यानी कि पहले का आंसर ए नहीं होना चाहिए था, by mistake we told that B होना चाहिए था। लोअर सॉल्यूट पोटेंशियल किसका है?
तो वो ए का है। और मूवमेंट कहाँ से होगी, कहाँ से कहाँ होगी, तो मूवमेंट ए से बी होगी अगर हम बात करते हैं। Which solute has, has higher solute potential, तो B. At equilibrium which chamber will have lower water potential, equilibrium पे तो ऑलमोस्ट बराबर हो जाता है, बट वाटर पोटेंशियल कम अगर कभी भी होगा तो बी का ही होना चाहिए क्योंकि इसका सॉल्यूट ज़्यादा है। क्या इस तरीके से एक क्वेश्चन है, आप सॉल्व करके देख सकते हैं, नहीं होंगे तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ भी सकते हैं कि अगर एक चैम्बर का साई माइनस टू थाउजेंड पास्कल है वाटर पोटेंशियल और दूसरे का इतना है तो हायर वाटर पोटेंशियल किसका है, जो नेगेटिव में छोटी वैल्यू होती है वो बड़ी मानी जाती है, तो minus one thousand. What will be the direction of movement of water when two solutions with psi W and psi W are separated by this? तो हायर से लोअर पे जाएगा, यानी पॉइंट टू से पॉइंट वन की तरफ वो चीज़ जो है वो मूव करेगी। Let us discuss another experiment where a solution of source sucrose in water taken in a funnel. एक और एक्सपेरिमेंट हम डिस्कस कर सकते हैं जहाँ पे एक फनल के अंदर आपने सुक्रोज का सॉल्यूशन ले लिया है और उसे एक मेम्ब्रेन इसमें लेकर एक सिलेक्टिवली परमेबल मेम्ब्रेन के थ्रू वाटर से सेपरेट कर दिया है, राइट। ये फनल है और इधर आपने सेपरेशन कर दिया है in a beaker by selectively permeable membrane. तो अब क्या होगा, you can get this kind of membrane in an egg. Remove the yolk and albumin through a small hole at one end of egg and place the shell in dilute solution of hydrochloric acid for few hours. Egg shell dissolve, leaving the membrane intact. Water will move into the funnel, resulting in rise in level of solution in the funnel. This will continue till the equilibrium is reached. In case sucrose does diffuse out of the membrane, will this equilibrium be ever reached? तो सिंपल सा उन्होंने क्वेश्चन आपको दिया या सिंपल सी बात उन्होंने आपको समझाने की कोशिश करी कि जो भी सिलेक्टिवली परमेबल मेम्ब्रेन होगी वहाँ पर अगर वाटर ज़्यादा है कि उसके दूसरी तरफ, इधर तो वाटर वाटर ही है, इधर सॉल्ट है, तो ऑब्वियसली पानी यहाँ से अंदर की तरफ जो है वो मूव करेगा। ये कॉमन सेंस हुई। अगर सुक्रोज भी बाहर मूव करने लगता तो क्या इक्विलिब्रियम अचीव होता? तो इक्विलिब्रियम अचीव करना तब मुश्किल हो जाता या वो पॉसिबल हमारे लिए नहीं हो पाता। ये उसने बात आपको समझाई। External pressure can be applied from upper part of funnel ताकि कोई वाटर जो है फनल में ना आए। और अगर ये देखो पानी यहाँ तक भर गया था इस केस में तो वाटर कंसंट्रेशन के कारण, लेकिन प्रेशर लगा के हम इसको खाली भी कर सकते हैं या इंश्योर कर सकते हैं कि फनल में वाटर एंटर ना करे। The pressure required to prevent water from diffusing from the water from the other side of the membrane to the funnel, उसको कहते हैं ऑस्मोटिक प्रेशर।
उसको कहते हैं osmotic pressure. And this is the function of solute concentration. More the solute concentration, greater will be pressure required. जितना सॉल्यूट कंसंट्रेशन दूसरी साइड पे ज़्यादा होगा उतना रैपिडली मूवमेंट हो रही होगी दूसरी साइड से वाटर की, पहली साइड से वाटर की, उतना ज़्यादा प्रेशर चाहिए होगा। न्यूमेरिकली ऑस्मोटिक प्रेशर ऑस्मोटिक पोटेंशियल के बराबर होता है, बट साइन अपोजिट होता है। Osmotic pressure is the positive pressure while the osmotic potential is the negative one. तो ये बात आपको यहाँ पे समझ में आ गई। Behaviour of plant cells with regard to water movement depends. अगर एक्सटर्नल सॉल्यूशन जैसा कि बराबर हो इंटरनल के ऑस्मोटिक कंसंट्रेशन के तो आइसोटोनिक, एक्सटर्नल वाला डाइल्यूट हो तो हाइपोटोनिक, और एक्सटर्नल वाला जैसे अभी डाइल्यूट था तो अंदर का फनल में वाटर भर रहा था, नहीं स्वेल होगी वो पर्टिकुलर चीज़, और सॉल्ट हो बाहर तो हाइपरटोनिक। प्लाज्मोलाइसिस किसको कहते हैं? When water moves out of the cell, यानी सराउंडिंग मीडिया में हाइपरटोनिक कंसंट्रेशन हो तब। जैसे ये प्लाज्मोलाइज्ड सेल है क्योंकि इसमें बाहर जा रहा है पानी, क्योंकि बाहर हाइपरटोनिक है, ये फ्लेसिड है स्वेल कर रहा है, ये टर्जिड है। तो तीन कंसंट्रेशन जो है आपको यहाँ पे नज़र आ रही है। अंदर आ रहा है तो टर्जिड है, श्रिंक कर रहा है तो प्लाज्मोलाइज्ड या बेसिकली फ्लेसिड फॉर्म में वो हो रहा है। तो प्लाज्मोलाइसिस कब होगी? जब हाइपरटोनिक सिचुएशन होगी। Water moves out, it first lost from cytoplasm and then from the vacuole, जो दो मेम्ब्रेन्स होती हैं, जिसके कारण प्रोटोप्लाज्म श्रिंक हो जाएगा, सेल को प्लाज्मोलाइज्ड कहा जाएगा। What occupies the space between cell wall and shrunken protoplast in plasmolyzed cell? तो सेल मेम्ब्रेन होगा। When the cell is placed in isotonic solution तो कोई चेंजेस नहीं होंगे। If the external solution balances the osmotic pressure, it is said to be isotonic. When water flows into the cell and out of the cell are in equilibrium, उस सेल को क्या कहते हैं? फ्लैसिड कहते हैं। जो आपको एरो में दिख भी रहा है कि इन और आउट दोनों चीज़ें हो रही हैं सेकंड में। प्लाज्मोलाइसिस जनरली रिवर्सिबल होता है, यानी सेल्स को जब आप हाइपोटोनिक सॉल्यूशन में डालते हैं, यानी कि हाई वाटर पोटेंशियल सॉल्यूशन में डालते हैं, तो दोबारा से टर्जिडिटी आ जाती है, वाटर अंदर आ जाता है, सेल के अंदर डिफ्यूज कर जाता है। Pressure exerted by the protoplast due to entry of water against the rigid walls, उसको प्रेशर पोटेंशियल कहते हैं। Because of the rigidity of cell wall the cell does not rupture. तो टर्जर प्रेशर ही वो चीज़ होती है। तो ये चीज़ आपसे पूछी गई है, ये सवाल आपको पता होना चाहिए। What would be the psi P of या pressure potential of a flaccid cell? तो पॉजिटिव होगा, बढ़ेगा। प्लांट के अलावा सेल वॉल किसमें होती है? फंगस में होती है। Imbibition is diffusion of water, जब वाटर को एब्जॉर्ब किया जाए बाय सॉलिड्स, कोलाइड्स, जिससे कि उनकी वॉल्यूम बढ़ जाए। जैसे हम घर पर बूंदी रायता बनाते हैं, कुछ वैसा एग्जाम्पल इम्बिबिशन के लिए इंपॉर्टेंट होता है, जैसे water by seeds and dry wood. Pressure that is produced by swelling of wood, उसको हम इस्तेमाल करते थे पहले रॉक को स्प्लिट करने में, बोल्डर्स मिट्टी के घड़े बनाने में या मिट्टी से कुछ चीज़ें बनाने में। If it were not for the pressure due to imbibition, seedlings would not have been able to emerge out. और इसी प्रेशर के कारण सीड्स वाटर को एब्जॉर्ब करके सोइल या मिट्टी में से बाहर निकल पाती हैं। Imbibition is also diffusion since water movement is along a concentration gradient. The seeds and other such materials have almost no water, क्योंकि वो वाटर को इजीली एब्जॉर्ब कर पाती हैं। Water potential gradient between absorbent and the liquid imbibed, यानी कि जिस सीड ने एब्जॉर्ब किया और जो लिक्विड यानी कि वाटर एब्जॉर्ब किया उसके बीच में जो वाटर पोटेंशियल ग्रेडियंट है वो बहुत ज़रूरी होता है इम्बिबिशन के लिए। Thank you so much for watching, keep supporting us.